हेलो सभी को मेरा नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? और आज मैं केक, फ़र्स्ट टाइम केक का वीडियो डाल रही हूँ। एक्चुअली मैं केक बनाती हूँ पर मैं वीडियो नहीं डाली हूँ, तो फ़र्स्ट टाइम डाल रही हूँ और थोड़ा सा डर भी रही हूँ। तो हमें एक पाव मतलब कि 200 ग्राम के आसपास मैदा ले लेना है और उससे हाफ़ चीनी लेनी है। एक कप मैदा लिया, हाफ़ चीनी ली और अभी ये मैं एक चम्मच मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। तो मिल्क पाउडर डालना है एक चम्मच और एक चम्मच कोको पाउडर। चम्मच कौन सा? जो खाना बनाने वाला होता है ना, खाना परोसने वाला चम्मच होता है, आप देख ही रहे होंगे। तो उस स्पून स्पून पे डालना है, मतलब कि एक कप का चौथाई। तो मैदा <coughs> एक कप, चीनी आधा कप और उससे भी चीनी से आधा कप मिल्क पाउडर और कोको पाउडर। तो अभी क्या किया, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा और आधा कप फेंटा हुआ दही। दही को अच्छे से फेंट लेना है, दही में ज़रा भी रेसे नहीं होने चाहिए और सभी को मिक्स कर लेना है। अब दूध एक कप लेना है, फ्रेश दूध लेना है, नॉर्मल टेम्परेचर का, ना ठंडा ना गर्म। और दूध डाल डाल के थोड़ा थोड़ा डाल के एक अच्छा सा डो तैयार कर लेना है, एकदम क्रीमी सा, एक भी उसमें बबल्स नहीं रहना चाहिए। और जो सारी मैदा की चीज़ें थी वो सब छन्नी से छान कर ही करनी है। और मैंने इस पर आधा चम्मच, मतलब कि जो जिसे कोको पाउडर लिया ना बड़े चम्मच से, उसी में आधा चम्मच मैंने घी लिया। आप कोई सिंपल सा तेल ले सकते हो, जैसे कि ऑलिव ऑयल या फिर आप कोई भी ले सकते हो, रिफाइन वगैरह। और सभी को मिक्स कर लेना है। अभी यहाँ मैंने एक टेबल स्पून, एक खाना खाने की चम्मच, जो छोटी वाली चम्मच होती है, उसमें लिया मैंने वेनीगर, वेनीगर डाला हुआ है। और वेनीगर तुरंत लास्ट में डाल के करते हैं तो एक अच्छा से रिएक्ट करता है। अभी एक केक टिन को अच्छे से उस पर मैंने पॉलिश किया है घी। घी बहुत अच्छे से पॉलिश करना है, ऑयल घी जो भी है। तो मैंने इसमें घी डाला था, इसलिए मैंने घी ही पॉलिश किया। तो आप तेल डालते हो तो तेल पॉलिश कर सकते हो, सॉरी रिफाइन, और ते, तेल वगैरह तो डालना नहीं है, जैसे कि आ, सिंपल जिसमें कोई फ्लेवर ना हो, ऐसा ऑयल आपको ऐड करना है, जैसे रिफाइन वगैरह। और अभी इसको अच्छे से पूरा मिक्सचर डाल लेना है, तो मिक्सचर एक क्रीमी सा तैयार करना है। और ये जो डो है मैं अपने घर पे बना के रखती हूँ, तो फर्स्ट टाइम थोड़ा सा डर भी रही हूँ, <laughs> थोड़ा ऐसा लग रहा है कि कुछ बिगड़ ना जाए, बिगड़ ना जाए, पर जैसा भी बनेगा ना, मैं तो आज वीडियो डालूँगी, अच्छा बनेगा बुरा बनेगा। तो फिर ये देखिए, मैंने सिंपल ये पैन लिया हुआ है, जो आ, मेरा डोंगा है ना नॉन स्टिक, तो इसको लिया है मैंने, ना नमक डाला ना पानी डाला, सीधा ढक्कन रखा है उल्टा करके और उसके ऊपर मैंने केक रख दिया है। इसको मैंने आ, पाँच से दस मिनट के आसपास मैंने फ्री हीट किया था, पहले से ही गर्म करके रखा था जला के। और बिल्कुल जितनी आपकी गैस धीमी हो सके उतना धीमा रखना है और कम से कम इसको 40 मिनट के लिए पकने देना है। 40 मिनट के पहले बीच में नहीं खोलना। तो मैंने इसे बीच में खोला था, देखिए अभी ये फ्लफ़ी नहीं हुआ था तो थोड़ा कम था तो मैंने 10 मिनट के लिए और ढक के रख दिया था और 10 मिनट बाद मैंने निकाला है, थोड़ा ठंडा किया है। ठंडा करने के बाद मैंने इसको ऐसे निकाल लिया टैप करके। तो बीच बीच में पूरा वीडियो नहीं बना पाई हूँ क्योंकि थोड़ा सा अंदर से डर लग रहा है, बिगड़ ना जाए तो मैं वीडियो जो है अवॉइड हो जाती हैं, ध्यान ही निकल जाता है कि पूरा वीडियो बनाऊँ तो बीच बीच में जो मैंने निकालते वगैरह नहीं बना पाई हूँ। अभी ठंडा होने के बाद एक चाकू से मैंने इसको बीच से दो पार्ट में कट कर लिया है। तो मैंने ज़्यादा पार्ट नहीं किए, सिर्फ़ दो ही पार्ट में कट किया है। और मेरी बेटी को इस पर पानी नहीं पसंद है, जो पानी का और चीनी का घोल डालते हैं ना, सॉफ्ट होता है उससे थोड़ा सा तो मैंने इसमें नहीं डाला हुआ है। अभी ये देखिए क्रीम मैंने पहले से अच्छे से वीट कर ली थी। तो अभी थोड़ा सा रह गया था तो मैं आपको बना के दिखा रही हूँ एक बार और। और मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है और अच्छे से ठंडी है और इसके नीचे ना जो क्रीम का डिब्बा है ना वो रखा है ताकि वो पूरी तरफ़ ठंडा बना रहे तो पिघले ना। और ये देखिए क्रीम बहुत अच्छे से तैयार हो गई, एकदम फ्लफ़ी हो गई है, बहुत अच्छी से बनी है। तो क्रीम ऐसे मैंने उसको बीच में ऐड कर लिया और उसके ऊपर मैंने चोको चिप्स डाल दिए। तो चॉकलेट चिप्स हैं ये। डाल दिया। अब जो क्रीम, जो दूसरा बन था, सॉरी, <laughs> केक था, उस पर भी मैंने क्रीम लगा दी है क्योंकि मैं इसके ऊपर से लगाऊँगी तो फिर ये चिप्स में आपस में वो सब ऐसे एक जैसे हो जाएँगे ना। तो फिर मैंने उसके नीचे लगा के और उसको रख दिया और क्योंकि वो क्री दोनों क्रीम के बीच में रहे चोको चिप्स और इसके बाद अच्छे से चारों तरफ़ से क्रीम लगा लेनी है और पूरे केक को ढक देना है क्रीम से, क्रीम सेट कर लेना है। तो ये मैंने कर लिया पूरा क्रीम सेट। और क्या है ना कि जो ये मेरा आ, सामान है ना तो थोड़ा सा गड़बड़ है, अच्छे से मूव नहीं करता। तो और जो नीचे की ट्रे होती है ना केक की, जो गत्ते की होती है ना ट्रे, तो वो भी नहीं है, ख़त्म हो गई। तो मैंने एक प्लेट पे सिंपली रखा हुआ है। तो मैं जल्दी ही आपको वो वीडियो बना के दिखाऊँगी, सिर्फ़ वही जो आ, मैं तैयार करती हूँ सारा ये बैटर ना केक का, और जो स्टोर करके रखती हूँ, और जब जैसे फ्लेवर का मिक्स करो उस पर और आ, आप उसको घोल उसका तैयार करके और बना लो। तो कैसे कितनी मात्रा पे कितना कैसे डाल के तैयार करते हैं, मैं उसका वीडियो अलग से बना के डालूँगी। तो <clears throat> आप चाहें तो मार्केट से भी केक का बैटर ला सकते हैं, अदर आप घर पे बना सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप घर पे बनाइए और मैं आपको बताऊँगी कैसे बनाना है और कैसे मैं स्टोर करके रखती हूँ और उस पर जैसे जो कलर बनाना है वैसे डाल सकते हैं। तो ये देखिए, सॉरी मैंने क्रीम में कलर वगैरह जो मिक्स किया ना अलग अलग क्रीम में, उसका वीडियो भी नहीं बना पाई हूँ। तो ये देखिए मैंने बनाया है, काफ़ी डर डर के डर लग रहा था कुछ गड़बड़ ना हो जाए, क्रीम पिघल ना जाए, फ़र्स्ट टाइम वीडियो बना रही हूँ इसलिए। तो।
ठीक बन गया है और आई होप आपको अच्छा लगे और कोशिश करूँगी नेक्स्ट टाइम और बेस्ट आए सामने आपका। थोड़ा सा डर निकल गया ना, केक मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाया है, आ, बनाया नहीं है, वीडियो बनाया है उसका केक का फ़र्स्ट टाइम, तो थोड़ा सा इसलिए डर लग रहा था। सो देखिए सारा डेकोरेशन हो गया है। अभी इसके अंदर रेड कलर का छोटे छोटे फ्लावर पूरे में भर दूंगी। बस ये देखिए बन के तैयार हो गया है। अभी बच्चों से, बच्चे बोल रहे थे हम काटेंगे क्योंकि आपका फर्स्ट वीडियो केक का है ना। तो ये देखिए बच्चों ने सेलिब्रेट किया है और फिर खा के फिनिश भी कर दिया एक घंटे में। तो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.